अज चार्ट करके आपको दिखा रहे हैं किस प्रकार से मसीन चलती है दोस्तों नमस्कार सस्त्रियकाल सुविधा मैनुफेचर इंडिया दिल्ली नारायना बिहार के अंदर हमारी कमपनी दस साल पुरानी है और हमारे हाँ सभी तरह की मसीने एंड रो मटेरियल मिलती है तो सर देखिए अभी जो आज का वीडियो ये है जो आज वीडियो में आपको हम दिखाने जा रहे हैं कि लोगों ने कहता है कि बिजनस करने में घाटा क्यों लगता है अगर गाटा नहीं होगा तो बिजनस नहीं होगा क्या बात है सर ऐस टाटीन में तो गाटा लगता है लेकिन बाद में पैसे ही पैसे आता है तो सर हम आज इस क्रेंक मसीन के उपलक्ष में कुछ बोल रहे हैं आप से तो सर घर बें बैठे बेरोजगार आप लोग जो टीवी देखते हैं यूटूब पे वीडियो टाइम पास करते हैं कुछ नहीं करते हैं अगर बेरोजगार हैं तो एक छोटी सी मसीन लिजिए और अपना एक छोटा सा बिजनस अस्टार्ट किजिए तो दोस्तों ये हमारी मसीन क्रेंग सिंगल डाइ मसीन है और ये आपके सामने एक लगी है हाइडोलिक ये क्रेंग डबल डाइ तो सर हमारे कमपनी में क्रेंग परकार की मसीने मिलती है दूसरा ये देखिए आपके सामने ये लगी है हाइडोलिक मसीने है तो सर इस कंपनी में कैक परकार की मसीने 10,000 से स्टार्टिंग 1,000,000 तक की मसीने या मिलती है और हिंदुस्तान में सबसे सस्ती, सबसे अच्छी सुविधा मेनुफेक्चर इंडिया के अंदर है सर कारण, संस्ता देने का कारण क्या है सर कि हम मेनुफेक्चर खुद अपने हाथों से करते है ये मसीन जो बनाये हैं हमने अपने हाथों से बनाये है और अपने हाथों से बना करके तो सस्ता ही बेचना परता है क्योंकि हम ट्रेडिंग तो नहीं करते हैं, ट्रेडिंग में क्या होता सर कि कहीं से मसीन खरीद करके और अपना कमपनी का नाम दे करके प्रोडेक्ट अपना बना करके बेचते हैं तो मसीन महंगी मिलेगी आपको लेकिन अगर हम खुद मैनुफेक्चर कर रहे हैं हमारा खुद मैनुफेक्चर है तो हमें कम बजटने मसीन त्यार हो जाती है और सबसे सस्ती सबसे अच्छी ये सुधा मैनुफेक्चर इंडिया दिल्ली नारैना बिहार के अंदर है यहां मिलेगी तो सर हमारे यहां कैक परकार की मसीने है ये सिंगल डाई है ये डवल डाई है तो सर इसका प्रोडेक्शन आपको एग घंटा में अगर कोई डाई लगाते हैं चार इंची से लेकर के 12 इंची तक पर घंटे में 1100 से 1260 का प्रोडेक्शन है इस मसीन से सिंगल डाई से सर और अगर इसी डवल डाई माँक्त काम करते हैं एग घंटे में आपको 2,025पीस इसमें निकलेगी डबल डाई में तो सार हमारे यहां डाई, मटरियल सभी परकार के उपलाब्ध है जैसे आप चाहेंगे जिस परकार में चाहेंगे उस परकार में मटरियल देंगे आपको डाई देंगे और मसीन जो चाहेंगे आप मैनुवल से मैनुवल क्रेंक, ओटोमेट्रिक, हाइडोलिक सभी परकार की मसीने हमारे इस सुविधा कमपनी में उपलब्ध है आप दोस्तों देखिए मसीन चलाने का तरीका क्या होता है कि इसमें इसको पैनल बोला जाता है और ये जो लगी है डाई है ये क्रेंक इसको बोला जाता है पीछे मोटर लगी है उसके बाद ये पुल्ली, बैल्ट यही सब इसमें होता है सर और इसको चलाने के लिए बिल्कुल असान तरीका है मसीन में कोई तरह की दिक्कत कोई तरह की परिसानी आती है इसमें क्या होता है ये का starter होता है जो own ops किया जाता है और दूसरा ये आपका heating meter है हमको किस size में heading करना है माल हम बनाते हैं जैसे ये दोना πतल हम बना रहे हैं इसमें finishing कैसे आधी और कितने पर कंट्रोल करके रखेंगे तो यह मसीन चलेगी उसके लिए यह दिया गया है हीटर मिटर इसमें 10 के लेकर के 100 तक है अगर आप हीटिंग करना चाहते हैं कम तो 10-20 में आप हीटिंग कर लेजिए अगर जादा में करना चाहते हैं 50-60 में किजिए और अगर हाई करना है आपको 90-100 में किजिए इसमें हीटिंग मीटर है और यह लाइट जो है आपके घर में जो बिजली आती है तो बता दिया जाता है कि आपके मसीन में लाइट आ रही है और यह आपके घर में जो बोल्टेज है यह आपके घर में जो बोल्टेज है कितना पावर है घर में तो यह बताती है 270 बोल्टेज यहाँ पे है उसके बार यह जो है जब हम हेटिंग करते हैं तो हरी बटم जलती है जब क्या करते हैं सर की ये हीटर है इसको हमने गुमाया बंद कर दिया तो यह बक्ती बंद हो गई दूसरा जो है अस्टार्टिंग करने के लिए हम इसको जलाते हैं और मुझे पता चलता कि मेरा मसीन ठीक ठाक है कंडिशन में है और हिटिंग हो रही है तो सर इसमें हिटर लगी रहती है और डाई 4 इंची से लेकर के 12 से 13 इंची तक आप इस मसीन में चला सकते है तो सर अभी हम मसीन आपको चला करके दिखाते हैं किस प्रकार से मसीन चलती है और कैसे चलती है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा आप सुरू से अंग तक लगे रहिए देखते रहिए और अपना मनोरंजन भी करते रहिए उसके बाद पूरा वीडियो को जानकारी करने के बाद हमारा नम्मर भी दिया गया है आप नम्मर पे जाए किलिक किजिए, बाते किजिए वीडियो कोलिंग किजिए जैसे आप चाते हैं जिस प्रकार से चाते हैं ओनलाइन बुकिंग तो ओनलाइन भी कर सकते हैं ओपलाइन करना है तो ओपलाइन कर सकते हैं या तो आके विजिट करके ट्रेनिंग लेकर किआप मसीन ले जाना चाते हैं तो आईए पूरे हिंदुस्तान में हमारा कम्पनी का प्रोडेक्ट मिल रहा है और मिलेगा तो दोस्तों ये मसीन अभी हम अश्टार्ट करके आपको दिखा रहे हैं किस प्रकार से मसीन चलती है तो सर इसी प्रकार से आप 4 इंची से लेके 14 इंची तक आप काम कर सकते हैं और सभी प्रकार का दोना प्लेट जो आप बनाना चाहते हैं बना सकते हैं एग घंटा में 1100 पीस का प्रोडेक्शन है गारेंटी के साथ आप घड़ी का टाइम देखकर कि आप मसीन को चालू किजिए और एक घंटे में ग्यारा सो पीस का प्रोडेक्शनिस का आप गिंती करके लिए ये मसिन का प्राइट सर्फ 25,000 है 18% GST है एक छोटी डाई 4 इंची या 6 इंची का आपको लगा के देंगे उसके बाद जो डाई आप लेंगे ओ डाई का और मटेरियल का चार्ज आपको अलग से लगेगा ट्रांस्पोर्ट का सुविधा हमारे यहां है आप इंडिया में किसी भी कोना में अगर आप मसीन सुविधा मैनुफेक्चर इंडिया से ले जाना चाहते हैं तो आप यहां से बुकिंग करवा करके ट्रांस्पोर्ट द्वारा ले जा सकते हैं अगर आपको दिक्कत आ रहा है कि ट्रांस्पोर्ट के लिए हम कहां जाएं कैसे पता करें तो उसके बारें भी यह कमपनी पूरा आप पे ध्यान देगा और आपका काम करवाएगा ट्रां में बारी है कि हम जब आप booking करते हैं तो आपके घर तक मसीन हम छोड़ेंगे तो दोस्तों इसी तरह से मसीन ये तो आप देख लिए सिंगल डाई आप इसमें ये डबल डाई है डबल डाई ये मसीन जैसे आप इस वीडियो में देखें आगे सिंगल डाई का और डबल डाई का डबल डाई भी इसी प्रकार से चलती है तो इसमें भी कुछ नहीं किया जाता है इसमें भी देखें वही सिस्टम लगा है इसमें डबल हीटर लगी है डबल सूच लगी है सिंगल डाई में डबल पोडेखशनों हो जाएगा तो सर ये भी मसेन इसी प्रकार से जैसे आप देखें सिंगल डाई की मसीन चलते व peacefully essent वह उसी प्रकार से आप だफा ड्यार्ट है का बी मसीन देखिए इस तरह से चलती देखिए देखिए सर इसी परकार से मसीने चलती है double die, single die दोनों मसीने जो है इसी परकार से चलेगी सर और इसी तरह से काम होती है तो दोस्तों अगर आपको किसी भी मसीन की जुरुत है अब छोटा सा बिजनस करना चाहते हैं सुबिधा मनुफेक्चर इंडिया दिल्ली नारेना ब्यार के अंदर आईए और मसीन पर्चेज कराईए पर्चेज करने के बाद आपको ट्रांस्पोर्ट में हम ये मसीने बेजेंगे और किस तरह से जो है बिजनस करना है उसके बारे में भी ट्रेनिंग दिया जाता है मसीन चलाने के लिए ट्रेनिंग दिया जाता है तो दोस्तों आप जरूर से जरूर एक बार भेजिट कीजिए या ओनलाइन बाते कीजिए जैसे भी चाहिए अगर बेरुजगार बैठे घर पे हैं तो एक बार जरूर आईए